hello friends, आज के इस video में हम लोग class tenth physics chapter number one प्रकाश का परावर्तन का vvi objective करने वाले हैं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट objective है। एकदम हार्ड से हार्ड से लेकर लो से लो तक objective है, बहुत आसान भी है और इसमें बहुत हार्ड हार्ड भी objective है, जो कि परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसलिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब like kijiye, share kijiye, इससे आप लोगों को फायदा होगा। क्योंकि आज हम लोग आपका आज का हम लोग अपना पहला प्रश्न पढ़ रहे हैं। पहला, इनमें से कौन सा परभासी पदार्थ है? तो परभासी पदार्थ रक्त होगा। परभासी पदार्थ मतलब वैसा पदार्थ जिसमें प्रकाश की किरण थोड़ा सा ही पार हो पाए, उसे परभासी पदार्थ कहते हैं। पदार्थ तीन प्रकार का होता है, परभासी पदार्थ, पारदर्शी पदार्थ और अपारदर्शी पदार्थ। जिसमें से पारभासी पदार्थ के बारे में हम बता दिए, और पारदर्शी पदार्थ वैसा होता है, वैसा पदार्थ जिसमें प्रकाश की किरण थोड़ा सा ही पार हो जा पाता है, उसे पारदर्शी पदार्थ कहते हैं। जैसे में पानी, पानी एक पारदर्शी पदार्थ है। और अपारदर्शी पदार्थ वैसे पदार्थ को कहते हैं जिसमें प्रकाश की किरण सफा पार ही नहीं हो पाती है, उसे अपारदर्शी पदार्थ कहते हैं। जैसे में अलकतरा और पेंट अपारदर्शी पदार्थ हुआ, क्योंकि इसमें से प्रकाश की किरण पार नहीं हो पाता है। प्रश्न संख्या दो, वैसा किरण पुंज जिसमें प्रकाश की किरणें एक बिंदु पर आकर मिलती हैं उसे क्या कहते हैं? तो हम लोग जानते हैं कि किरण पुंज तीन प्रकार के होते हैं, परभासी किरण पुंज, सॉरी सॉरी हम लोग जानते हैं कि किरण पुंज तीन प्रकार के होते हैं, अभिसारी किरण पुंज, अपसारी किरण पुंज और समांतर किरण पुंज। अभिसारी किरण पुंज में प्रकाश की किरणें एक बिंदु पर आकर मिलती हैं, लेकिन अपसारी किरण पुंज में प्रकाश की किरणें एक बिंदु से निकलकर चारों तरफ फैलती चली जाती है, और समांतर किरण पुंज में प्रकाश की किरणें एक दूसरे के समांतर होती हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, अभिसारी किरण पुंज। प्रश्न संख्या तीन, इनमें से कौन अप्रदीप्त वस्तुएं हैं? तो वस्तुएं दो प्रकार की होती हैं, प्रदीप्त वस्तुएं और अप्रदीप्त वस्तुएं। अप्रदीप्त वस्तुएं वैसी वस्तुओं को कहते हैं जो उसमें से प्रकाश नहीं निकलता है, उसे अप्रदीप्त वस्तुएं कहते हैं। और प्रदीप्त वस्तुएं वैसी वस्तुएं को कहते हैं जिसमें से प्रकाश निकलता है, उसे प्रदीप्त वस्तुएं कहते हैं। प्रदीप्त वस्तुएं के दीप्तिवान वस्तुएं भी कहते हैं। तो क्या कह रहा है, इनमें से कौन अप्रदीप्त वस्तुएं हैं? तो हम लोग जानते हैं कि सूर्य से प्रकाश निकलता है, इसलिए प्रदीप्त हो जाएगा। ये जलता हुआ बल्ब जल रहा है तो इसलिए प्रदीप्त हो जाएगा, और जलती हुई मोमबत्ती भी प्रदीप्त ही हो जाएगा, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, चांद, क्योंकि चांद का अपना प्रकाश नहीं होता है। प्रश्न संख्या चार, प्रकाश एक प्रकार की क्या है? तो प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या पाँच, इनमें से कौन प्रकाश का स्रोत नहीं है? तो इसमें से प्रकाश का स्रोत नहीं है, तो सूर्य से प्रकाश निकलता है, इसलिए प्रकाश का स्रोत है। लालटेन से भी प्रकाश निकलता है, लैंप से भी, इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। प्रश्न संख्या छः, इनमें से कौन पारदर्शी पदार्थ है? तो हम लोग जानते हैं कि पारदर्शी पदार्थ वैसे पदार्थ को कहते हैं जिनमें से प्रकाश की किरण पार हो जाती है। तो पानी अभी ऊपर बताएं कि पानी पारदर्शी पदार्थ होता है, ऑप्शन नंबर ए। अलकतरा अपारदर्शी होगा और रक्त पारभासी होगा। प्रश्न संख्या सेवन, प्रकाश की किरण पुंज मुख्यतः कितने प्रकार के होते हैं? तो प्रकाश की किरण पुंज तीन प्रकार के होते हैं, पारभासी किरण पुंज, सॉरी सॉरी अपसारी किरण पुंज, अभिसारी किरण पुंज और समांतर किरण पुंज। प्रश्न संख्या आठ, वैसा किरण पुंज जिसमें प्रकाश की किरणें एक बिंदु स्रोत से निकलकर चारों तरफ फैलती जाती जाती है तो उसे क्या कहते हैं? अभी ऊपर बताएं कि उसे अपसारी किरण पुंज कहते हैं। और किरण पुंज तीन प्रकार के होते हैं और किरणों के समूह को किरण पुंज कहते हैं। अभिसारी किरण पुंज में किरणों के बीच की दूरी बढ़ती है या घटती है? तो क्या बोल रहा है, अभिसारी किरण पुंज में किरणों के बीच की दूरी। तो अभिसारी किरण पुंज हम लोग जानते हैं कि वैसे किरण पुंज को कहते हैं जिसमें एक बिंदु पर आकर मिलती है। जैसे में ये बिंदु है, इस पर से किरण आ रही है और इस बिंदु पर मिल रही है। तो देखिए यहाँ से जब दूरी हुआ ये बढ़ रहा है, ये यहाँ से इससे इसके अपेक्षा कम हुआ, इससे कम हुआ, इसका मतलब घटता चला जा रहा है। तो क्या बोल रहा है, अभिसारी किरण पुंज में किरणों के बीच की दूरी क्या होती है? तो किरणों के बीच की दूरी घटती है, अभी हम लोग वहाँ बताए, बी ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या दस, इनमें से कौन अपारदर्शी पदार्थ है? तो जानते हैं कि अपारदर्शी पदार्थ अलकतरा होता है और पानी जो हुआ पारदर्शी और हवा भी पारदर्शी हुआ और रक्त जो हुआ पारभासी पदार्थ हुआ। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या इलेवन, इनमें से इनमें से कौन प्रदीप्त वस्तुएं हैं? तो प्रदीप्त वस्तुएं जिसमें से प्रकाश निकलती है, तो सूर्य, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अपसारी अपसारी किरण पुंज में किरणों के बीच की दूरी क्या होती है? तो अपसारी किरण पुंज वैसे किरण पुंज को कहते हैं जिसमें से एक बूंदी से निकलकर प्रकाश चारों तरफ फैलती चली जाती है। तो एक बिंदु से निकलकर फैलती चली जाती है, तो इसमें से किरणों के दो, दो किरण है, दोनों के बीच की दूरी कितनी है? तो ये दोनों के बीच की दूरी जो होती है, यहाँ देखिए यहाँ पर कम है, यहाँ से यहाँ से इसकी अपेक्षा अधिक है और ये देखिए ये सबसे अधिक है, तो बढ़ रहा है ना, इधर जा रहा है, तो इसलिए बढ़ती है। अपसारी किरण पुंज में किरणों के बीच की दूरी क्या होती है? तो बढ़ती है। समतल दर्पण के पीछे किस तरह का परत जमा दी जाती है? तो समतल दर्पण के पीछे चांदी की परत जमा दी जाती है। किस तरह की? चांदी की परत। प्रकाश के किसी वस्तु से टकराकर लौटने को क्या कहते हैं? तो प्रकाश को किसी वस्तु से टकराकर लौटने को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। प्रश्न संख्या पंद्रह, प्रकाश की किरणों का पथ दर्शाने वाले चित्र को क्या कहते हैं? तो देखिए ये प्रकाश का किरण का पथ दर्शा रहा है, तो इस चित्र को हम लोग किरण आरेख कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, किरण आरेख। देखिए यहाँ पर आरेख छिप गया है, किरण दिख रहा है, किरण होगा, किरण आरेख होगा। प्रश्न संख्या सोलह, प्रकाश की किरण किसी सतह पर पड़कर जिन नियमों का पालन करते हुए परावर्तित होती है उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें परावर्तन के नियम कहते हैं। जिस माध्यम में चलकर आपतित किरण सतह पर आती है उस माध्यम में लौटी गई किरण को क्या कहते हैं? तो उसे परावर्तित किरण कहते हैं। आइए हम लोग इसको थोड़ा सा और डिटेल में जानते हैं, हम लोग और डिटेल में जानते हैं। इसके लिए हम लोगों को यहाँ पर आना पड़ेगा एक स्टेप पर। देखिए यहाँ पर प्रकाश की किरण जो यहाँ से देखिए आ रही है, इस आती हुई किरण को हम लोग आपतित किरण कहते हैं और जिन नियमों का पालन करते हुए आ रही है उस नियम का पालन कर कर लौटी गई प्रकाश किरण को परावर्तित किरण कहते हैं। और ये जो आपतन बिंदु पर खींचा गया, आपतन बिंदु ये है, इस बिंदु का आपतन बिंदु कहते हैं। आपतन बिंदु पर खींचे गए लंब है ये जो, इसको हम लोग अभिलंब कहते हैं। और अभिलंब और आपतित किरण के बीच के बने कोण को आपतन कोण और परावर्तित किरण और अभिलंब के बीच के कोण को परावर्तन कोण कहते हैं। और आपतन कोण और परावर्तन कोण आपस में बराबर होते हैं। और इसको बिंदु को बताए हैं हम आपतन बिंदु कहते हैं। ठीक है, समझ गए होंगे आप लोग।
सत्रह नंबर, जिस माध्यम में चलकर आपतित किरण सतह पर आती है उसी माध्यम में लौटी गई किरण को क्या कहते हैं? तो परावर्तित किरण कहते हैं। परावर्तित किरण आपतन बिंदु पर खींचे गए अभिलंब से जो कोण बनाती है उसे क्या कहते हैं? हम अभी अभी बताएं कि परावर्तित किरण बोल रहे हैं तो परावर्तन कोण, और आपतित किरण बोलता है तो आपतन कोण होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या उन्नीस, जिस बिंदु पर आपतित किरण सतह से टकराती है उसे क्या कहते हैं? तो जिस बिंदु पर टकराती है उसे आपतन बिंदु कहते हैं। आपतन कोण ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या बीस, आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है। हाँ बराबर होता है, किस नियम से? तो परावर्तन के नियम से। प्रश्न ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या इक्कीस, परावर्तन के कितने नियम होते हैं? परावर्तन के दो नियम होते हैं, जो कि बहुत आसान क्वेश्चन है और बार बार पूछ ही देता है। प्रश्न संख्या बाईस, किस किसी बिंदु स्रोत से आती प्रकाश की किरणें दर्पण से परावर्तन के बाद जिस बिंदु पर मिलती हैं या जिस बिंदु से आती हुई प्रतीत होती है उसे उस बिंदु स्रोत का क्या कहते हैं? तो उसे उस बिंदु स्रोत का प्रतिबिंब कहते हैं। देखिए यहाँ पर बोल रहा है मिलती है या मिलती हुई प्रतीत होती है, दोनों बोल दिया। मिलती है मतलब वास्तविक हुआ और मिलती मिलती है बोलता सिर्फ तो वास्तविक प्रतिबिंब होता है, और बोलता सिर्फ कि आती हुई प्रतीत होती है तो काल्पनिक होता है, लेकिन यहाँ पर दोनों मिलाकर मिक्स मिक्स करके बोल दिया है, इसीलिए इसका प्रतिबिंब सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या तेईस है, किस पर किस प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है? तो काल्पनिक प्रतिबिंब, वास्तविक प्रतिबिंब, और ए और बी दोनों, डी सभी। तो वास्तविक प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, तेईस का बी। प्रश्न संख्या चौबीस है, किसी बिंदु स्रोत से आती प्रकाश की किरणें दर्पण से परावर्तन के बाद जिस बिंदु से आती हुई प्रतीत होती है उसे क्या कहते हैं? तो जिस बिंदु से आती हुई प्रतीत बोल रहा है यहाँ पर, प्रतीत मतलब काल्पनिक प्रतिबिंब, और काल्पनिक प्रतिबिंब का एक और नाम है जिसको हम लोग कहते हैं आभासी प्रतिबिंब। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या पच्चीस है, कौन सा प्रतिबिंब वस्तु की अपेक्षा हमेशा उल्टा बनता है? तो हम लोग जानते हैं कि वास्तविक प्रतिबिंब जो होता है वस्तु की अपेक्षा हमेशा उल्टा बनता है, और काल्पनिक प्रतिबिंब जो होता है हमेशा सीधा बनता है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा पच्चीस का। छब्बीस, वैसा प्रतिबिंब जिन्हें पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे काल्पनिक प्रतिबिंब कहते हैं, जिन्हें पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता। ऑप्शन नंबर बी। प्रतिबिंब कितने प्रकार के होते हैं? तो प्रतिबिंब दो प्रकार के होते हैं, काल्पनिक प्रतिबिंब और वास्तविक प्रतिबिंब। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या अट्ठाईस है, कौन सा प्रतिबिंब वस्तु के अपे वस्तु की अपेक्षा हमेशा सीधा बनता है? तो हम लोग जानते हैं कि काल्पनिक प्रतिबिंब सीधा बनता है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। उनतीस, कोई वस्तु समतल दर्पण से जितना आगे होता है उसका प्रतिबिंब दर्पण से उतना ही क्या होता है? तो पीछे होता है। थर्टी, इनमें से कौन समतल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब की विशेषता नहीं है? तो ऑप्शन नंबर डी, प्रतिबिंब का आकार बड़ा बड़ा दिखाई पड़ता है। इकतीस, वैसा दर्पण जिसकी परावर्तक सतह किसी खोखले गोले का भाग होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे गोलीय दर्पण कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। बत्तीस, खोखले गोले के कांच के इस टुकड़े को बाहरी सतह को रस्तित करने से प्राप्त होता है। देखिए खोखले गोले का भाग होता है, ये खोखले गोले का भाग हुआ, इसके क्या बोल रहा है? खोखले गोले के कांच के इस टुकड़े को बाहरी सतह को रास्तित करने पर, इसके बाहरी सतह ये हो गया, इसके बाहरी सतह रस्तित कर देंगे तो ये हम लोगों का क्या बन गया? तो ये हम लोगों का एक अवतल दर्पण बन गया। इसका ऑप्शन नंबर ये मिलाने वाले कहाँ गया, अवतल दर्पण, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या तैंतीस, गोलीय दर्पण को ध्रुव से वक्रता केंद्र को मिलाने वाली सरल रेखा क्या कहते हैं? ध्रुव से, देखिए यहाँ पर ये ध्रुव हुआ और वक्रता केंद्र हुआ, इसको जो मिलाने वाली सरल रेखा होती है इसको हम लोग वक्रता केंद्र कहते हैं या प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं या मुख्य अक्ष कहते हैं, इसी को हम लोग वक्रता केंद्र कहते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। किस दर्पण में प्रकाश का परावर्तन दर्पण के भीतरी सतह से होता है? किस दर्पण में प्रकाश का परावर्तन, देखिए यहाँ पर इस भीतरी सतह, यही ना इसका भीतर सतह हुआ, तो इसीलिए प्रकाश का परावर्तन इसमें से यहाँ से जाएगा और नियम का पालन करते हुए लौट जाएगा, तो इस अवतल दर्पण में होता है ऐसा। किस दर्पण में होता है? तो अवतल दर्पण में होता है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। किस दर्पण में प्रकाश का परावर्तन दर्पण के बाहरी सतह से होता है? किस दर्पण में प्रकाश का परावर्तन दर्पण के बाहरी सतह से होता है? तो हम लोग जानते हैं, चूँकि हम लोग जानते हैं कि उत्तल दर्पण जो होता है, उत्तल दर्पण में प्रकाश का परावर्तन बाहरी सतह से होता है, क्योंकि अंदरी सतह को, अंदर के सतह को रस्तित कर दिया जाता है, प्रकाश का परावर्तन जो होता है बाहरी सतह से होता है। इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। छत्तीस, गोलीय दर्पण के मध्य बिंदु को क्या कहते हैं? तो गोलीय दर्पण के मध्य बिंदु को ध्रुव कहते हैं, इसको इंग्लिश में पोल भी कहते हैं। देखिए ये गोलीय दर्पण हुआ और इसके जो मध्य बिंदु इसको हुआ, इसी को हम लोग ध्रुव कहते हैं। प्रश्न संख्या सत्ताईस, सैंतीस, सॉरी सैंतीस, इनमें से कौन दीप्तिमान वस्तुएं हैं? हम पहले ही बताए हैं कि दीप्तिमान वस्तुएं को ही प्रदीप्त वस्तुएं कहते हैं। तो दीप्तिमान वस्तुएं हैं तो चांद, तारा, पंखा, बाल्टी। तो चांद का अपना प्रकाश नहीं होता है, तारा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अड़तीस, गोलीय दर्पण के वक्रता केंद्र तथा ध्रुव के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? वक्रता केंद्र और ध्रुव बोल रहा है, देखिए यहाँ पर वक्रता केंद्र और ये हुआ ध्रुव, तो इसके बीच की दूरी को हम लोग आर कहते हैं और आर को ही हम लोग वक्रता त्रिज्या कहते हैं। इसका वक्रता त्रिज्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। उनचालीस, गोलीय दर्पण के फोकस, दर्पण के ध्रुव के दूरी को क्या कहते हैं? देखिए फोकस और ध्रुव के दूरी, देखिए यहाँ पर फोकस ये हुआ और ध्रुव ये, ये इसके बीच की दूरी को हम लोग छोटा एफ से डिनोट करते हैं, जिसको हम लोग फोकस दूरी कहते हैं, छोटा एफ से डिनोट करते हैं, इसको फोकस दूरी कहते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, फोकस दूरी। चालीस नंबर, गोलीय दर्पण के एक भाग को यानी भीतरी भाग को रस्तित करने पर कौन सा दर्पण प्राप्त होता है? भीतरी भाग को रस्तित बोल रहा है ना, तो भीतरी भाग ये हुआ, इसको हम लोग रस्तित कर दिए तो ये कौन सा दर्पण बन गया? तो उत्तल दर्पण। तो उत्तल दर्पण ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। एक सरल रेखा में चलने वाले प्रकाश को क्या कहते हैं? तो सरल रेखा में प्रकाश चलता है तो उसे प्रकाश का किरण कहते हैं, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है, तो समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब काल्पनिक होता है। समांतर किरण पुंज में किरणों के बीच की दूरी होती है, तो समांतर किरण पुंज वैसा किरण पुंज को कहते हैं जिसके बीच की दूरी समान हो, यानी मीन बराबर हो, तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। गोलीय दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की क्या होती है? देखिए गोलीय दर्पण की फोकस दूरी बोल रहा है, फोकस दूरी जो है ई इस वक्रता त्रिज्या है पूरा के आधा ना है, तो इसका आधी हो जाएगा आंसर, आधी ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। पैंतालीस, गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या उसकी फोकस दूरी की कितनी है? अब पूछ रहा है कि जो वक्रता त्रिज्या है ये फोकस दूरी की कितनी है, तो फोकस दूरी आर है, तो ये टू आर है, आई मीन दुगुना है, तो इसके दुगुना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। छियालीस, आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है किस नियम से? परावर्तन के नियम से। अवतल दर्पण का फोकस होता है।